आज हम चर्चा करते हैं बिम्स्टेक के बारे में। सबसे पहले देखते हैं चर्चा में क्यों है। बिम्स्टेक ने हाल ही में अपना 24 वर्सगांट मनाया है। बिम्स्टेक के सदर से देशों ने मिलकर COVID-19 का मुकाबला करने का प्रण लिया है। नेपाल के प्रधान मंत्री ने मौके पर कहा कि विविद चुनावतियों से लड़ने के लिए बिम्स्टेक एक अच्छा प्लाटफोर्म है। भारत के प्रधन मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने इस मौके पर कहा कि बिम्स्टे के एक आशा जनक शेत्री समू के रूप में उभुरा है, इसने कनेक्टिविटी के लिए मास्टर पलान को अंतिम रूप देने सहित कई मंचों पर प्रगति की है। गवर तलब है कि पिछले दो दश्कों से अधिक समय में बिम्स्टे के सिर्फ चार ही शिखर सम्मेलन हो पाए हैं। अगले शिखर सम्मेलन की मेजबानी स्री लंका के दौरा की जानी है, परन्तु COVID-19 महमारी को देखते हुए अनिस्चितता बरकरार है। देखते हैं बिम्स्टे क्या है। स्री लंका और थाइलेंड हैं। बिम्स्टे की स्थापना 6 जून 1997 को बिस्टे के रूप में बैंकोक में हुई थी। 22 दिसंबर 1997 को मियाममार के शामिल होने के बाद इस सम्मु का नाम बिस्टे क से बिम्स्टे क हो गया। बिम्स्टे का उदेश से क्या है। बिम्स्टे के सदस्य देश कुल 14 छेत्रों पर परसपर सहयों के कार्य करते हैं। वे 14 छेत्र हैं। सभी सदस्य देश शायक्षनिक, व्यावसायक और तकनीकी छेत्रों में प्रशिक्षन और अनुसंधान सुभीधाओं के प्रावधान के लिए एक दूसरे को सहयोग प्रदान करते हैं। बिमस्टेक का उदेश सहे सामाजिक और आरथिक विकास को बढ़ावा देना। आए अब समझते हैं इसके मुख्याला के बारे में। बिमस्टेक का इस्थाई मुख्याला बंगलादेश की राजधानी ठाका में इस्थित है। वर्तमान में बिम्स्टेक के महा सच्चिव अमबेसिडर तेंजिंग लेक फेल हैं जो भुटान से हैं आए आप समझते हैं बिम्स्टेक की अध्यक्षता कैसे निर्धारित होती है बिम्स्टेक अध्यक्षता के लिए वर्नानुकरम यानि अलफाबेटिकल आउडर का उप्योग करता है अर्थात बिम्स्टे की अध्यक्षता 1997-1999 में बंगलादेश से सुरू ही इसके बाद इसकी अध्यक्षता भूटान के पास आई और इसी तरह वर्नक नुकरम में बढ़ते बढ़ते थाईलेंड में समाप्त होगी और फिर से यहाँ बंगलादेश से प्रारंब होगी बिम्स्टेक शिकर सम्मेलन इसके बारे में चर्चा करें अब तक बिम्स्टेक के सिर्फ चार ही शिकर सम्मेलन हुए हैं पहला शिकर सम्मेलन 31 जुलाई 2004 को बैंकोक थाईलैंड में हुआ था दूसरा शिखर सम्मेलन 13 नवंबर 2008 को न्यूडेली इंडिया में हुआ तिसरा शिखर सम्मेलन 4 मार्च 2014 को नेपी दाव में म्याम्मार में हुआ चcificर सम्मेलन 31 अगस्त को 2018 को काट मांदु नेपाल में हुआ और पाचवा सिखर सम्मेलन 2022 में स्री लंका में होना है परन्तु COVID-19 के कारण आनिस्चित्ता बरकरार है अगर विम्स्टेक की उपलबदियों की बात करें तो ब्यापार को सहज और सुगम बनाने के उदेशे से बिम्स्टेक मुक्त वियापर्ष शेत्र व्रेम वर्क समझहोते याने बी-एफ टाफा पर सभी सदस्य देशों द्वारा हस्त दकश्र किये गए हैं बाफ्टा बी एफ टाफा का उदिश्य है सदस्य देशों के मध्य व्यापार और निवेश को प्रोसाहित करना तथा बाहया निवेश को आकर्शित करना 7 और 8 नवंबर 2019 को भारत के विशाख खाप्टनम में पोर्ट सिखर सम्मेलन का पहला बिंस्टे कनक्लेव आयोजित किया गया था इस शिखर सम्मेलन का उदिश्य समुद्री संपर्क को मजबूत करने बंदरगाह के नेतरत्व वाली कनेक्टिविटी पहल और सदस्य देशों के बीच सर्वोतम प्रथाओं को साज़ा करने के लिए मंच प्रदान करना है आगे की रह क्या हो पिछले दो दसकों से अधिक समय में बिम्स्टेक के सिर्फ चार सिखर सम्मेलन हुए हैं जो एक निरासा जनक संकेत है बिंस्टेक को निर्धारित 14 छेत्रों में लक्षा हासिल करने के लिए नियमित रूप से शिखर सम्मेलनों को आयोजित करना सुनिश्चित करना होगा धन्यवाद